Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी indian economy बुक का लास्ट चैप्टर कवर करेंगे जिसका नाम है comparative development experience of India and its neighbour, जहां पर हम India का China और Pakistan के से कंपैरिजन देख रहे हैं। सो गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो आज हम सीखेंगे, जिसमें हम लोग बेसिकली India China Pakistan में क्या डिफरेंस है, डेमोग्राफिक कंडीशन उसको देखेंगे, यानी कि लोगों वाइज हमारे में क्या डिफरेंस है, पॉपुलेशन वाइज हमारे में क्या डिफरेंस है, तो वो आज हम देखेंगे। तो गाइज अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको पता है मैं क्या कहने वाली हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो फॉर न्यू मोर वीडियोस, और आप अपने डाउट youtube पर कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज के थ्रू पूछ सकते हो। आईडी है Tabitamassey। अब गाइज हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज हम demographic indicator देखेंगे, यानी कि जो हमारी पॉपुलेशन वाइज है गाइस वो क्या China Pakistan India में फ़र्क है, क्या कंपैरिजन है, वो आज हम देखेंगे। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं गाइस जो हमें सीखनी समझनी है। तो सबसे पहला है एस्टिमेटेड पॉपुलेशन। ये दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह का डेटा है गाइस, जिसमें हमें पॉपुलेशन बता रखी है। तो आपको पता है China नंबर वन पे आता है, India सेकेंड नंबर पे आता है। तो China की जो पॉपुलेशन है वो एक हज़ार तीन सौ इकहत्तर, one three seven one million है, जबकि India की अगर मैं बात करूँ वन थ्री डबल वन है। आज की डेट में India की पॉपुलेशन अराउंड 135 करोड़ हो रखी है, यहाँ पे 131 करोड़ समथिंग है। और Pakistan की बहुत कम पॉपुलेशन है, दैट इज़ 188 मिलियन, यानी कि India और China के आगे तो पॉपुलेशन Pakistan की बहुत ज़्यादा कम है। अगर हम एनुअल ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन की बात करें गाइस कि कितनी हर साल पॉपुलेशन बढ़ती है, तो China में सबसे कम परसेंटेज से बढ़ती है, दैट इज 0.5%, जबकि India में बढ़ती है 1.2% से, और Pakistan में बढ़ती है India का 1.2 कर उल्टा अगर कर दो तो 2.1% से, यानी कि अ, Pakistan में जल्दी से पॉपुलेशन बढ़ती है, वहाँ पे ज़्यादा बच्चे होते हैं, ये कह सकते हो आप। इसके अलावा गाइस China में इतना कम कैसे है, तो China में कम होने का रीज़न आपको पता है वन चाइल्ड पॉलिसी जो China लेके आया था कि भाई एक ही बच्चा होना चाहिए, उसकी वजह से पॉपुलेशन में काफ़ी रोकथाम हुई। लेकिन बाद में ये हुआ कि वहाँ पे बच्चों की संख्या यानी कि यंग पीपल की कम हो गई और बुजुर्गों की ज़्यादा हो गई थी। ठीक है, तो अभी दोबारा से वो अपनी पॉलिसीज़ में चेंज लेके आता रहता है। सो, लेकिन उधर रोक जो लगी थी वो one child policy is the main reason जहाँ पर China की पॉपुलेशन को रोका गया।
इसके बाद अगर हम डेंसिटी की बात करें गाइस, जो कि है स्क्वायर पर किलोमीटर, हम लोगों को कितने पर्सन को एरिया मिलता है पर square kilometre. So guys India में 441 लोग आते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर पर, जबकि China में कम लोग आते हैं 146, यानी कि एक एरिया में 146 लोग रह सकते हैं, जबकि India में 441 है और Pakistan में 245 है। China में गाइस इतने ही एरिया में कम लोग क्यों रह सकते हैं, जबकि उसकी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, तो वहाँ तो ज़्यादा लोग रहने चाहिए, भीड़ ज़्यादा होनी चाहिए, बट क्योंकि China लार्जेस्ट कंट्री है, नंबर थ्री पर आती है, यानी कि उसके पास बहुत बड़ा एरिया है, पॉपुलेशन ज़्यादा है तो एरिया भी बड़ा है, इसलिए उसके एरिया में कम लोग रह सकते हैं। अभी जैसे दिल्ली में अगर आप देखोगे तो मकान के ऊपर मकान, बिल्डिंग्स के ऊपर बिल्डिंग्स हैं। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, क्राउडेड है दिल्ली। वहीं अगर आप गांव की तरफ निकल जाओगे तो सबके बहुत बड़े-बड़े मकान हैं। रीज़न क्योंकि वहाँ पॉपुलेशन कम है और जगह ज़्यादा है। तो सेम China में है, पॉपुलेशन भी ज़्यादा है तो जगह भी ज़्यादा है, जबकि India में जगह कम है और पॉपुलेशन ज़्यादा है। इसके बाद अगर हम बात करें गाइस सेक्स रेशो की कि मेल्स थाउजेंड मेल्स में कितनी फीमेल्स हैं, तो अगर India की बात करें तो 929 2015 का ही डाटा है ये गाइस, जबकि China में 941 फीमेल्स थी, Pakistan में 947, ठीक है। जबकि अभी आप लोगों को ये चीज़ पता होगी कि मतलब लाइक India में 929 सबसे कम थी, लेकिन पिछले साल के हिसाब से गाइस हमारे India ने 1000 मेल्स पर 1000 से ज़्यादा फीमेल्स हुई थी, तो वो एक पॉजिटिव डाटा था हम लोगों के लिए। अदरवाइज क्या होता है, हर हज़ार आदमियों पर औरतें कम होती हैं, लेकिन अब ये चीज़ सुधारी गई है। सो फर्टिलिटी रेट की अगर हम बात करें गाइस, यानी कि कितने बच्चे पैदा होते हैं, यानी कि मम्मियाँ कितने बच्चे पैदा करती हैं, तो उसकी अगर हम बात करें तो China में कम है, 1.6 है, यानी कि पर वुमेन, जबकि India में 2.3 है और Pakistan में ज़्यादा बच्चे पैदा होते हैं थोड़े से, तो 3.7 है, ठीक है। आ, किसी भी बात का बुरा मत मानना, मैं सिर्फ डेटा पढ़ रही हूँ गाइज, और इसके अलावा कुछ किसी भी नेशन के लाइक ना मेरा China से कोई रिलेशन है ना Pakistan से है, India से है, लेकिन मैं किसी के अगेंस्ट नहीं बोल रही, सिर्फ डेटा बता रही हूँ। इसके अलावा अगर मैं अर्बनाइजेशन की बात करूँ गाइज, तो यानी कि कौन सा, कौन सी कंट्री ज़्यादा अर्बन हुई है, कितनी ग्रोथ है, तो गाइस China की सबसे अच्छी ग्रोथ है, 56% वहाँ पे अर्बनाइजेशन है, यानी कि शहरीकरण है, जहाँ शहरीकरण जहाँ पे सारी सुख सुविधाएं उपलब्ध होती हैं। वहीं India की अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ 33% है, Pakistan की 39% है, तो India यहाँ पे थोड़ा सा पीछे रह गया है 33% से। अब इसके बाद गाइस ये तो था हमारे यहाँ का डेटा जिसे हमने कंपेयर किया China के साथ, Pakistan के साथ। इसके अलावा गाइस एक जीडीपी, जीडीपी आपको सबको पता है, 12th में हमारा बहुत मेन हिस्सा रहा है जीडीपी का नेशनल इनकम चैप्टर में, तो that is a gross domestic product. हमारे हर साल कितनी प्रोडक्शन होती है गुड्स एंड सर्विसेज की इन मॉनेटरी टर्म्स, राइट। तो गाइस जीडीपी से एक देश की ग्रोथ का पता लगाया जाता है, जितनी जीडीपी ज़्यादा होती है उतनी ज़्यादा मतलब उस देश की ग्रोथ मानी जाती है, अच्छा माना जाता है।
अब ग्रोथ का इंडिकेटर तो जीडीपी है, लेकिन अगर हम India China Pakistan में कंपेयर करें गाइस तो 1980 टू 1990 के बीच में China की जीडीपी 10.3 थी, यानी कि 10 बोले तो डबल डिजिट 1 एंड 0, राइट। तो ये काफ़ी अच्छी जीडीपी मानी जाती है क्योंकि जनरली जीडीपी 4, 5, 6 तक या 7 तक ही सीमित रहती है। जैसे आप देखोगे Pakistan की 6.3 है जबकि India की उससे भी कम है 5.7, राइट। जबकि 2011-15 का अगर हम अपनी जीडीपी देखें तो China की कम हो गई 7.9, Pakistan की भी कम हुई 4.0, India की बढ़ गई 6.7। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ गाइस, कोविड के केस में हमारी जीडीपी नेगेटिव चली गई थी और मे बी और देशों की भी गई होगी, India की तो चली गई थी नेगेटिव क्योंकि कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा था और इवन जो क-, हमारे यहाँ पे कंपनीज वगैरह थी वो भी इवन शट डाउन हो गई थी। तो देर आर मेनी रीजंस जिसकी वजह से जीडीपी फ्लक्चुएट होती है, प्रोडक्शन पर डिपेंड करता है हमारे यहाँ के गुड्स एंड सर्विसेज के। सो, ये था गुड्स जीडीपी का कंपैरिजन गाइस, और ये था काफ़ी सारी चीज़ों का कंपैरिजन। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई क्वेरी है तो इंस्टा में पूछ सकते हो गाइस, आईडी, आईडी है Tabitamassey. Thank you.